तो जैसा कि हमने हमारे लास्ट वीडियो में देखा था कि मिस यून लूजिंग को दोषी समझकर उसे अपने एक वर्ल्ड के अंदर ले गई थी, जहां से वो मिस यून की इजाजत के बिना बाहर नहीं आ सकता था। और वहां लूजिंग और मिस यून के बीच में फाइट भी हुई थी, जिसमें कि मिस यून जीत रही थी, जिस वजह से लूजिंग ने उन्हें हराने के लिए अपने माइंड स्पीयर का अटैक उनके ऊपर किया था, जिस वजह से मिस यून वहाँ पर बहुत ज्यादा गुस्से में आ गई थी। इसीलिए उन्होंने वहाँ पर अपनी एक्सट्रीम स्पीड एलिमिनेशन की पावर्स का इस्तेमाल करके लूजिंग को बहुत ज्यादा घायल कर दिया था। और अब आगे तो हमारी वीडियो की स्टार्टिंग में मिस यून लूजिंग को घायल करने के बाद अपने उस वर्ल्ड से बाहर लेकर आ गई होती हैं, जिसके बाद वहाँ पर जनरल जू से कहती हैं कि मैंने यहाँ पर इस अपराधी को पकड़ लिया है और अब मैं इसे यहाँ पर फांसी देने वाले ग्राउंड में ले जा रही हूँ। जिसे सुनकर जाओनिंग वहाँ पर घबरा जाती है, इसीलिए वहाँ पर जल्दी से मिस यून के सामने आकर उन्हें वहाँ से जाने से रोकने लगती है। तो ये देखकर मिस यून उससे कहती है कि हमारे बाइडी सिटी के नियमों के अनुसार जो व्यक्ति एक अपराधी का साथ देता है या उसका किसी भी तरीके से बचाव करता है वो भी एक अपराधी ही होता है। जिसे सुनकर जाओनिंग अंदर से डर तो गई थी, लेकिन वो लूजिंग का साथ देते हुए कहते हैं कि लूजिंग हमारे क्लियर्स का सेट का डिसाइपल है और अगर आप उसे फांसी देने के लिए जा रही हो तो कम से कम उसके मास्टर का उसके साथ होना जरूरी है और उसकी मास्टर कोई और नहीं बल्कि हमारी प्रिंसेस है। जहां ये कहते हुए उसे लगता है कि जरूर ये यहाँ पर प्रिंसेस का नाम सुनते ही लूजिंग को छोड़ देंगी, मगर मिस यून तो उसके इरादों पर पानी फेरते हुए कहती है कि इसकी मास्टर प्रिंसेस है तो मैं क्या करूं। जिसे सुनकर जाओनिंग को वहाँ पर एक जोरदार का झटका लगता है और अब उसे वहाँ पर समझ नहीं आ रहा होता है कि अब वो यहाँ पर लूजिंग को बचाने के लिए क्या करे। और वहीं मिस यून बाइडी सिटी के नियमों का पालन करने के लिए बिना देर किए जल्दी से लूजिंग को मारने का डिसाइड करती हैं, जिसके लिए वो लूजिंग के पीछे आ जाती हैं और वहाँ पर लूजिंग को एक लात मारकर नीचे बिठा देती हैं, जिसके बाद वहाँ पर अपनी फिंगर्स को बिल्कुल ही स्वॉर्ड की तरह मजबूत करते हुए लूजिंग को मारने के लिए खड़ी हो जाती हैं। तो ये देख करके जूनिंग भी वहाँ पर पीछे नहीं रहती है और वहाँ पर लूजिंग को बचाने के लिए अपनी कैनन को बाहर निकाल लेती है। लेकिन तब तक तो मिस यून ने लूजिंग के ऊपर अटैक कर दिया था, जिसे देखकर जाओनिंग ने भी अपना अटैक मिस यून के ऊपर कर दिया था और जाओनिंग का अटैक जैसे ही मिस यून को लगता है वैसे ही वहाँ पर एक जोरदार का धमाका होता है और वहाँ पर चारों तरफ धुआं धुआं हो जाता है। और हम उस धुएं के बीच में मिस यून को देखते हैं जिन्हें कि वहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ होता है और वो जाओनिंग की उस कैनन को देखकर कहती हैं कि तुम्हें तुम्हारे घर के बड़े लोगों ने ये ड्रैगन शॉकिंग कैनन तो दे दी, लेकिन इसे किसके ऊपर इस्तेमाल करना है ये नहीं सिखाया। लेकिन उसी बीच में ही जूनिंग ने मिस यून के ऊपर अटैक कर दिया होता है, जिसे कि मिस यून तो वहाँ पर बड़ी आसानी से बच जाती हैं और फिर इसके बाद वहाँ पर अपनी सभी पावर्स को अपने पाम में इकट्ठा करके जाओनिंग के ऊपर कर देती हैं, जिसकी वजह से जाओनिंग वहाँ पर पीछे खिसक जाती है और वहाँ पर जाओनिंग बहुत ज्यादा घायल हो जाती है। जिसके बावजूद भी जाओनिंग मिस यून से कहती है कि मैं यहाँ पर आपको लूजिंग को नहीं ले जाने दूंगी और ये कहकर उसने वहाँ पर लूजिंग के एक पैर को अपनी चेन से पकड़ लिया होता है। तो ये देख करके मिस यून भी वहाँ पर पीछे नहीं रहती हैं और वो भी वहाँ पर लूजिंग के दूसरे पैर को अपनी चेन से पकड़ लेती हैं और फिर वो लूजिंग को अपनी अपनी तरफ खींचने लगते हैं, जहां पर ये दोनों झगड़ा कर रहे होते हैं और हालत वहां पर लूजिंग की खराब हो रही होती है। लेकिन तभी वहां पर मिस यून अपनी और भी ज्यादा पावर का इस्तेमाल कर देती हैं, जिसकी वजह से लूजिंग तो वहां पर नीचे ही बैठ जाता है और उसकी हालत इतनी ज्यादा खराब हो गई होती है कि उसका मुंह तो बिल्कुल ही रोने जैसा हो गया होता है। तो ये देख करके जूनिंग वहाँ पर लूजिंग को छोड़ देती है।
लेकिन इससे वहाँ पर मिस यून को कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है और वो लूजिंग को अपनी साइड करने के बाद अब फाइट के लिए थोड़ी सी सीरियस होती हैं और वहाँ पर अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए जूनिंग के ऊपर अटैक करती हैं, जिसके इम्पैक्ट की वजह से जूनिंग पीछे जाकर गिरती है। और उस अटैक की वजह से अब वहाँ पर जूनिंग बहुत ज्यादा इंजर्ड हो गई होती है, लेकिन वो वहाँ पर हार नहीं मानती है और कहती है कि लूजिंग ने मेरी जान बचाई है, इसीलिए मैं उसके साथ हो रहे इस न्याय की आड़ में अन्याय को मैं नहीं देख सकती हूँ। और ये कहते हुए वो वहाँ पर खड़ी होते हुए मिस यून की तरफ बढ़ने लगती हैं, जिसे सुनकर मिस यून वहाँ पर कुछ भी नहीं बोलती हैं और अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए जाउनिंग के एक पैर के ऊपर अटैक करती हैं, जिसकी वजह से जाउनिंग का पैर बहुत ज्यादा इंजर्ड हो जाता है और वो नीचे बैठ जाती है। लेकिन जाउनिंग वहाँ पर अभी भी हार नहीं मानती है और वो फिर से खड़े होने लगती है। तो ये देख करके मिस यून उससे कहती है कि तुम्हें अब यहाँ पर दोबारा खड़े नहीं होना चाहिए और ये कहकर इस बार उन्होंने उसके हाथ के ऊपर अटैक कर दिया होता है। और ये सब कुछ देखकर वहाँ पर लूजिंग भी शौक होता है, लेकिन वो वहाँ पर कुछ भी नहीं कर पाता है क्योंकि उसके हाथ बंधे हुए होते हैं। और वहीं जूनिंग इतनी ज्यादा इंजर्ड होने के बावजूद भी हार न मानकर मिस यून की तरफ बढ़ते हुए कहती हैं कि लूजिंग निर्दोष है और वो बिल्कुल ही मासूम है। और उसी समय उन सभी अटैकों का असर होने लगता है, जिसकी वजह से जूनिंग वहाँ पर नीचे गिर जाती है। तो ये देखकर कि मिस यून बड़ी स्पीड में जूनिंग के पास में आती हैं और उसे वहाँ पर कहती हैं कि न्याय कभी भी गलती या फिर नरमी की इजाजत नहीं देता है, इसीलिए अब तुम्हें अपना मन साफ करके रेडी हो जाना चाहिए। और ये कहकर वो जाउनिंग को मारने के लिए उसके ऊपर अटैक करने लगती हैं। लेकिन अब ये देखकर लूजिंग का पारा वहाँ पर बिल्कुल ही गर्म हो गया होता है, इसीलिए वो वहाँ पर अपनी एल्जो ड्रैगन की पावर का इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से अब वहाँ पर लूजिंग के चारों तरफ से एक रेड कलर का ऑरा बाहर निकलने लगता है और उसकी आंखें अब बिल्कुल ही वहाँ पर एल्जो ड्रैगन की आंखों की तरह ग्रीन हो गई होती हैं, जहाँ पर वो गुस्से में मिस यून से कहता है कि अब तुम्हें यहाँ पर उसे छोड़ देना चाहिए। जहाँ उसके ये कहने की वजह से आसमान के अंदर रेड कलर की थंडर स्ट्राइक्स होने लगी थी। और वहीं ये सब कुछ देखकर मिस यून अपने मन में सोचती हैं कि ये लड़का सिर्फ यहाँ पर नाइट स्टेज की हाफ स्टेप पर है, इसीलिए इसकी वजह से यहाँ पर ये सब कुछ नहीं होना चाहिए। और जब वो ये सब कुछ सोच रही होती हैं तभी लूजिंग उनसे कहता है कि तुम मानती हो कि मैं अपराधी हूँ, लेकिन तुमने क्या इसे यहाँ पर साबित किया और तुम्हें क्या मेरे खिलाफ सभी एविडेंस मिले, और अगर नहीं तो तुम सिर्फ दूसरों के कहने भर से मुझे दोषी कैसे मान सकती हो। और ये कहकर वो अपने हाथ पर बंधे हुए मिस यून के स्पेल को तोड़ देता है, जिसे देखकर मिस यून वहाँ पर बहुत ज्यादा ही हैरान होती हैं। और वहीं लूजिंग अपनी फास्ट बॉडी मूवमेंट टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए मिस यून की तरफ बढ़ते हुए कहता है कि तुम झूठे आरोपों के साथ और अपना लॉ एनफोर्समेंट ऑफिसर का नाम इस्तेमाल करके किसी भी निर्दोष को सजा नहीं दे सकती हो। और ये कहते हुए वो मिस यून के पास में पहुंच गया होता है और वहां पर मिस यून का हाथ पकड़ के जाओनिंग से दूर कर देता है, जिसकी वजह से वहां पर मिस यून गुस्से में अब लूजिंग को घूर रही होती है। और ये सब कुछ वहाँ पर वो डॉक्टर भी देख रहा होता है, इसलिए वो डॉक्टर वहाँ पर माहौल शांत करने के लिए कहता है कि हमारी इंपीरियल आर्मी के नियमों के अनुसार अगर एक अपराधी अपने अपराध को मानने से इनकार कर देता है तो उसे मिलिट्री डिसिप्लिन डिवीजन में भेजा जाता है।
और ये सुनकर मिस यून वहाँ पर समझ गई होती हैं, इसीलिए वो अपना हाथ लुओजिंग से छुड़ाती हैं, जिसके बाद हम वहाँ पर जुनिंग को देखते हैं जो कि वहाँ पर खड़ी हो जाती है और अब वो तीनों जन एक दूसरे को देखने लगते हैं, जिसके बाद वहाँ पर लुओजिंग वहाँ से जाते हुए कहता है कि अब मैं खुद ही यहाँ पर साबित करूंगा कि यहाँ पर दोषी कौन है। और अब हमारा ये वीडियो यहीं पर ही खत्म होता है। I hope कि वाला वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और अगर आया है तो आप सभी को तो अच्छी तरीके से पता है कि आप सभी को क्या करना है, इसीलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.